The four of us are still doing well. हम सब बहुत अच्छे से रह रहे हैं और सही सलामत हैं। That brings me to the present date of twenty twenty June nineteen forty two. और इस तरह अच्छे से रहते हुए हम आज की डेट बीस जून उन्नीस सौ बयालीस तक आ गए हैं। And the solemn dedication of my diary. और ये डेट, ये तारीख मैं अपनी डायरी जिसका नाम मैंने किटी रखा है उसको बड़ी गंभीरता से डेडिकेट करती हूँ, यानी कि समर्पित करती हूँ। Dearest Kitty, Saturday twenty June nineteen forty two. इस दिन वो अपनी डायरी लिखना शुरू करती हैं। डियरेस्ट किटी, प्रिय Kitty, our entire class is quaking in its boots. Quaking in its boots का मतलब होता है shaking with fear and nervousness. हमारी जो पूरी क्लास है वो भय के मारे या परेशानी के मारे डर रही है, कांप रही है। The reason of course is the forthcoming meeting in which the teachers decide decide who will move up to the next form. तो इसका जो कारण है वो बेशक निसंदेह क्या हो सकता है, जो आने वाली मीटिंग है वो जिसमें अध्यापक टीचर्स ये डिसाइड करेंगे कि कौन से बच्चे को अगली फॉर्म में यानी कि अगली क्लास में भेजा जाएगा, and who will be kept back, और कौन से बच्चे हैं जो इसी क्लास में डिटेन किए जाएंगे, वापस इसी क्लास में रखे जाएंगे। Half the class is making bets. आधी क्लास, बेट्स का मतलब होता है शर्तें लगाना, आधी क्लास शर्तें लगा रही थी। G N and I laugh ourselves silly at the two boys behind us. G N and I, I यहाँ पे कौन है? एन फ्रैंक। एन फ्रैंक कहती है कि मैं और मेरी सहेली, हम दोनों हमारे पीछे बैठे दो लड़के जिनके नाम थे सी एन एंड जैक्स, उनके मूर्खतापूर्ण बातों पर हंस रहे थे। हु हैव स्टेक्ड, स्टेक का मतलब होता है दांव पे लगाना, staked their entire holiday savings on their bet. Savings का मतलब बचत, जैसे बच्चों को जो पॉकेट मनी मिलती है, कि इन दोनों लड़कों ने अपनी सारी सेविंग्स को शर्तों के ऊपर लगाकर दांव पे लगा दिया था कि सारी सेविंग्स जो भी उनकी पॉकेट मनी थी उसके साथ शर्तें लगा रही थी। इस तरह उन्होंने अपनी सारी जो पूंजी थी, जो पॉकेट मनी थी, वो दांव पे लगा रखी थी। From morning to night it's it's you are going to pass. सुबह से लेकर रात तक इन बच्चों के बीच में यही बातें चलती कि तुम पास हो रहे हो, नो I am not, नहीं मैं तो नहीं हो रहा, येस you are, हाँ तुम हो रहे हो, नो I am not, नहीं मैं तो पास नहीं होऊंगा। इवन जीज प्लीडिंग ग्लैंसेस, अब ये जी कौन है, हमने ऊपर नाम दिया था ना जी एन, तो ये जी है एन की जो फ्रेंड है वो। तो यहाँ तक कि जी की जो प्लीडिंग ग्लैंसेस है, प्लीडिंग ग्लैंसेस क्या होती हैं, प्लीडिंग मैंने रिक्वेस्ट, ग्लैंसेस मैंने नज़रें, तो उसकी दया भरी नज़रें। And my angry outburst, outburst का मतलब होता है एक्सप्रेशन, वायलेंट एक्सप्रेशन, और मेरा जो गुस्से भरा एक्सप्रेशन था, can't calm calm them down, वो भी उन लड़कों को, उन बच्चों को शांत नहीं कर सका।
If you ask me, there are so many dummies that about a quarter of the class should be kept back. अगर मुझसे पूछते हो तो यहाँ क्लास में इतने ज़्यादा डमीज़ हैं। डमीज़ कहते हैं वीक इन स्टडीज़, कि जो कमज़ोर बच्चे होते हैं स्टडीज़ में, कि लगभग क्लास का 25% जो हिस्सा है उनको शुड बी केप्ट बैक, उनको उसी क्लास में रखा जाना चाहिए। But the teachers are the most unpredictable creatures on the earth. लेकिन जो अध्यापक हैं उसको एन फ्रैंक ने अनप्रडिक्टेबल बोला है, यानी कि ऐसे प्राणी, ऐसे क्रीचर्स हैं धरती के ऊपर जिनके बारे में कोई भविष्यवाणी नहीं कर सकता, कोई नहीं बता सकता कि वो कौन से बच्चों को पास करेंगे या कौन से बच्चों को फेल करेंगे। I am not so worried about my girl friends. Girlfriend मतलब जो उसकी सहेलियाँ हैं। तो एन फ्रैंक क्या कहती है कि मुझे अपनी फ्रेंड्स के बारे में, अपनी सहेलियों के बारे में एंड माई सेल्फ और ख़ुद के बारे में इतनी चिंता नहीं है। वे we will make it, हम सब तो कैसे ना कैसे करके इसको मैनेज कर लेंगे, मतलब हम तो पास हो ही जाएंगे। The only subject I am not sure about is maths. सिर्फ एक ही सब्जेक्ट का है जिसके बारे में थोड़ी सी गड़बड़ी हो सकती है, वो है maths. Anyway all we can do is wait. जो भी हो हम सब इंतज़ार कर सकते हैं। अनटिल then, तब तक we keep telling each other not to lose heart. तब तक हम एक दूसरे को सिर्फ यही कह सकते हैं कि अपना दिल छोटा मत करो, सब अच्छा हो जाएगा। I get along pretty well with all my teachers. मेरी अपनी सब अध्यापकों के साथ बड़ी अच्छी निभती है। There are 9 of them, ये 9 अध्यापक हैं। 7 मेन एंड 2 वुमेन, जिनमें से 7 पुरुष हैं और 2 महिलाएं हैं। Mister Keesing, the old fogey who teaches maths. Mister Keesing जो कि बड़ा फॉगी मतलब होता है ओल्ड फैशन, डल सा टीचर होना, कि मिस्टर कीजिंग बड़ा ही ओल्ड फैशन है जो कि हमें मैथ्स पढ़ाता है, बड़ा खड़ूस है वो। Was annoyed with me for ages, वो तो मेरे साथ जैसे युगों युगों से नाराज़ है। एनॉयड का मतलब एंग्री होना, नाराज़ होना। Because I talked so much, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा बोलती थी। आफ्टर सेवरल वार्निंग्स, बहुत ज़्यादा कई चेतावनियाँ देने के बाद भी ही असाइन मी एक्स्ट्रा होमवर्क। तो जब इतनी चेतावनी देने के बाद भी मैंने बातें करना बंद नहीं किया क्लास में, तो उन्होंने मुझे एक्स्ट्रा होमवर्क दे दिया। एंड ऐसे ऑन द सब्जेक्ट, उन्होंने मुझे एक ऐसे दिया जिसका टाइटल था और चैटर बॉक्स। चैटर बॉक्स का मतलब होता है टॉकेटिव, बातूनी। और chatterbox, what can you write about her, आप इसके, राइट अबाउट दैट, आप इसके बारे में क्या लिख सकते हो। I would worry about that later, मैं इसके बारे में बाद में चिंता करूंगी। I decided, मैंने सोच लिया। I jotted down the title in my notebook. Jotted down का मतलब होता है रोट, लिखना। मैंने टाइटल अपनी कॉपी में उतार लिया। Tucked in it in my bag, और उसे अपनी बैग में रख ली कॉपी को। And try to keep quiet, और फिर शांत होने की कोशिश की।
That evening after I had finished the rest of my homework, शाम को जब मैंने अपना बाकी गृह कार्य कंप्लीट कर लिया, the note about the essay caught my eye. तो मेरी नज़र उस ऐसे के ऊपर पड़ी, वो टाइटल के ऊपर पड़ी। I began thinking about the subject while chewing the tip of my fountain pen. मैंने अपने पेन का, फाउंटेन पेन का सिरा चबाते हुए उस विषय के बारे में सोचना शुरू किया। Anyone could ramble on. Ramble on का मतलब होता है एमलेसली, कुछ भी राइट करना, बिना मतलब की बातें लिखना। And leave leave big spaces between the words. कोई भी बेसिर पैर की बातें तो लिख सकता है और शब्दों के बीच में खुली जगह छोड़कर कोई भी पेजेस भर सकता है। But the trick was to come up with convincing arguments to prove the necessity of talking. लेकिन ट्रिक तो ये है, समझदारी तो इस बात में है कि कुछ कन्विंसिंग आर्गुमेंट्स देकर, कुछ सॉलिड रीजंस, कुछ ऐसे तर्क दिए जाएँ जो कि बातें करने की ज़रूरत को सिद्ध कर सकें। I thought and thought, मैंने सोचा, बहुत सोचा। And suddenly I had an idea, फिर मुझे एक विचार आया। I wrote the three pages, मैंने फिर तीन पेज लिख दिए। मिस्टर कीजिंग हैड असाइन मी, उसके ऊपर तीन पेज लिख दिए जो काम मुझे मिस्टर कीजिंग ने सौंपा था। एंड वाज सेटिस्फाइड, और मैं अपना काम करके संतुष्ट हो गई। I argued that talking is a student's trait. मैंने उसमें क्या आर्ग्यूमेंट दिया, क्या मैंने दलील दी, उसमें क्या तर्क दिया कि बातें करना तो एक विद्यार्थी का ट्रेट है, उसकी क्वालिटी है, उसकी विशेषता है। And that I would do my best to keep it under control. और मैंने ये भी कहा कि मैं अपनी इस हैबिट को, इस ट्रेट को, इस क्वालिटी को कंट्रोल करने की कोशिश करूँगी। But I would never be able to cure myself of the habit since my mother talked as much as I did, if not more. लेकिन मैं अपनी इस आदत के बारे में कुछ ज़्यादा नहीं कर पाऊँगी, इस आदत को ज़्यादा नहीं सुधार पाऊँगी, क्योंकि जो मेरी माँ है वो भी अगर ज़्यादा नहीं तो उतना तो ज़रूर बोलती है जितना कि मैं बोलती हूँ, उतनी ही बातें करती है, मतलब वो भी मेरी तरह बातूनी थी। And that there is no much, not much you can do about inherited traits. Inherited traits होती हैं वो गुण, वो आदतें जो आपको विरासत में मिलती हैं, मतलब माता पिता से बच्चों में आती हैं। तो कोई भी इनहेरिटेड ट्रेट्स के बारे में कुछ नहीं कर सकता, मतलब उनमें कोई बदलाव नहीं ला सकता। Mister Keesing had a good laugh at my arguments. तो जब मैंने अपना ये काम लिखकर मिस्टर कीजिंग को दिया तो वो मेरे इन आर्गुमेंट्स के ऊपर, इन तर्क के ऊपर, इन दलीलों के ऊपर खूब हंसे। But when I proceeded to talk my way through The next lesson, तो जब मैंने अपने नेक्स्ट लेसन के दौरान भी बातें करना जारी रखा, he assign me a second essay. तो मेरे अध्यापक ने, मिस्टर कीजिंग ने मुझे एक और एसे दे दिया लिखने के लिए। This time it was supposed to be on an incorrigible chatterbox. तो इस बार जो एसे दिया था उसका टाइटल क्या था? एन इनकरिजिबल चैटरबॉक्स। तो उन्होंने चैटरबॉक्स के साथ एक एट्रीब्यूट लगा दिया इनकरिजिबल। इनकरिजिबल का मतलब होता है विच कान बी करेक्टेड, एक ऐसा चैटरबॉक्स, ऐसा बातूनी जिसको सुधारा नहीं जा सकता। I handed it in, मैंने इसको भी लिखकर मिस्टर कीजिंग को सौंप दिया। And Mister Keesing had nothing to complain about for two whole lessons. और अगले दो लेसन्स तक मिस्टर कीजिंग के पास कंप्लेन करने के लिए कुछ नहीं था। However during the third lesson he would finally had enough. अब उनके बर्दाश्त से बाहर हो चुका था अगले तीसरे लेसन के दौरान। Anne Frank as punishment for talking in the class, तो उन्होंने कहा कि एन फ्रैंक क्लास में बातें करने की सज़ा के रूप में राइट एन एसे एंटाइटल्ड, तो तुम एक और ऐसे लिखोगी जिसका टाइटल होगा quack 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 said mistress chatterbox, कि मिस्ट्रेस बातूनी कह करती है क्वैक क्वैक क्वैक, मतलब ये आ, बोलना ही कहते हैं इसको। The class roared. I had to laugh too, though I would nearly exhausted my ingenuity on the topic of chatterboxes. तो जो भी मिस्टर कीजिंग ने मुझे टॉपिक दिया था वो टॉपिक को सुनते ही, उसका नाम सुनते ही पूरी क्लास ठहाका लगाकर हंस पड़ी। मुझे भी हंसना पड़ा। चाहे I had nearly exhausted my ingenuity, exhausted मैंने टायर्ड हो जाना, थक जाना, इंजेनिटी का मतलब होता है क्रिएटिविटी, कि मैं अब पूरी तरह से थक चुकी थी अपनी क्रिएटिविटी के ऊपर अपनी बुद्धि लगा लगा कर on the topic of chatterboxes, chatterboxes के टॉपिक के ऊपर लिख लिख कर अपना दिमाग लगाकर मैं थक चुकी थी। It was time to come up with something else. अभी टाइम था कि कुछ अलग से किया जाए, समथिंग ओरिजिनल, कुछ ओरिजिनल करके दिखाया जाए। My friend Sen, who is good at poetry, जो कि कविताएँ लिखने में बहुत अच्छी थी, offer to help me write the essay from beginning to end in verse. तो उसने मुझे ऑफ़र की कि वो मेरी सहायता करेगी इस टॉपिक को वर्स के रूप में लिखने की, पोइम के रूप में लिखने की, शुरू से लेकर अंत तक, कि वो शुरू से अंत तक इस टॉपिक के ऊपर पोइम लिखने में मेरी सहायता करेगी। And I jump for joy, और मैं बड़ी खुशी से उछल पड़ी। Mister Keesing was trying to play a joke on me with with this ridiculous subject. Ridiculous होता है हास्यप्रद, मजाकिया। तो उन्होंने इस सिली से सब्जेक्ट को देकर मेरा मजाक बनाने की कोशिश की थी। But I would make sure the joke was on him. लेकिन मैंने भी सोच लिया था, निश्चय कर लिया था कि जो जोक उन्होंने मेरा बनाने की कोशिश की थी वो जोक उल्टा उन्हीं पर पड़े। I finished my poem, मैंने अपनी पोइम ख़त्म की। And it was beautiful और ये पोइम बड़ी अच्छी बनी। It was about a mother duck and a father swan with three baby ducklings who were beaten to death by the father. तो इसमें ये जो कविता थी, जो कहानी लिखी थी हमने कविता, वो एक मदर डक और एक फादर स्वान के बारे में थी, जिनके तीन बच्चे थे। तो जिनको बिटन करके मौत के घाट उतार दिया गया था पिता के द्वारा, कि पिता ने उनको काट काट के मार डाला था because they quacked too much, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा क्वैक करते थे, बहुत ज़्यादा बोलते थे। Luckily Mister Keesing took the joke the right way. भाग्यवश मिस्टर कीजिंग ने मेरा ये जोक सही तरीके से लिया। He read the joke poem to the class. उन्होंने जो ये पोइम थी वो पूरी क्लास को पढ़ के सुनाई, adding his own comments and to several other classes. तो उन्होंने कुछ अपनी तरफ से भी कुछ कमेंट जोड़े, कुछ बातें जोड़ी, and to several other classes, और कुछ और क्लासेस को भी ये पोइम पढ़ के सुनाई। Since then I have been allowed to talk and haven't assigned extra work homework. तो तब से मुझे क्लास में बोलने की आज्ञा दे दी गई और मुझे कोई एक्स्ट्रा होमवर्क भी नहीं दिया गया। ऑन द कॉन्ट्रेरी, इसके विपरीत Mister Keesing's always making jokes these days. इसके विपरीत जो मिस्टर कीजिंग थे, पढ़ाते वक्त उन्होंने भी अक्सर जोक करना, मजाक करना शुरू कर दिया। तो यहाँ पे जो ये एक्सट्रैक्ट है हमारा, जो कि डायरी ऑफ एन फ्रैंक में से लिया गया है, यहीं पे वो कंप्लीट होता है। और इसके बाद आगे आपको मैं कुछ रिवीजन नोट्स दे रही हूँ, जो कि इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स करते वक्त आपके काम आएंगे, आपको समझने में सहायता करेंगे।